अज मैं थोड़े नेल शेयर करूंगी मसालेदार काजूते बदाम बनांडी रेस्पी सर्दियां ता मौसम चल रहे इस मौसम विच असी मसालेदार ड्राइफूट अपनी फैमली विच बैटके भी खा सकते अपने करवी चायों हैं महाना नों भी सर्व कर सकते एक हैल्दी न मौकीन है varter dry food ब्रॉनी तोसो घ्रम में काजू लें 200 ग्रम में बदाम लें अग्दा चमच लाल मिर्च लिये अग्दा चमच चाथ मसाला अग्दा चमच जीरा पौडर अदण चमच एमचूर पाऊडर अग्दा चमच काला नमक श्मच नमक तस आपकर नह सकोगर देangan दिखोंगे उस विच अद्दा चमेच देसी के उदा पाऊंगे तोसी कोई भी कुपिंग वायल पासक दे क्यों गर्म हों दे में इस विच काजू पादने है काजू लगा तर रहलाङों हो और जाइब फ्राइं करूँगे हैं तोसी हूँ में केश बीच काजू पाद साहतने हैं काजु बहुत कट के ओदे विच फ्राई हो जन्दे, फ्लेम में लो रखने हैं, जदो भी काजु नुँ फ्राई करना, तेकसे खुले पैन विच फ्राई करना, काजु अंदर हलका जाए, कलर चेंज हो चुके, एक मिट काजु नुँ में होर फ्राई करूंगे, इन्न देपर हलका गोल्डन कलर आजेगा काजू नों हाई फ्लेम ते फ्राइ नीक नीत है काजू सड़ जाणगी काजू फ्राइ हो चुके इनना देपर बहुत बदिया गोल्डन कलर आचुके कि अ प्राइ जाग। मुझे ना काजून में प्रेट विच कड़ लाना काजून फ्राई करके में एक साइट रखता है आप तुसे देखो एन्ने की काजू पाँ फ्राई करने इस तो ज्यादा नी फ्राई करने इसे पैन विच अद्दा चमच में देशी के उता पाऊंगे उन्न में इस देविच बदाम पा देने बदाम मानो भी लो फ्लेम ते में लगातार हलौन देखे फ्राई करूंगे बदाम फ्राई हो चुके जि मैं मुफली पुन देबुन देखे बुचाएं खुल जान दे बदाम वियों में तोड़े खुलन लागे बदाम मानो भी में एक प्लेट विच बार कर लाण दाम ते काजू नो फ्राई कर दें बहुत ज़्यादा देखे को नील लगे इस करके तो सेने नो देखे को विच भी फ्राई कर सकते उन पैनो में लो फ्लेम ते गैस ते रुखोंगी तेस विच पाऊंगे मसाले अद्दा चमच लाल मिर्च पाऊंगी अद्दा चमच आम चूर पाउडर अद्दा चमच आठ मसाला अद्दा चमच जीरा पाउडर अद्दा चमच काला नमक दा चमाच चित्टा नमक कुछ सेकेंड स्ली में मसाल्यानू पैन विछ लाऊंगी ताके मसाल्यान दा हलका जाक अच्छा पन खतम हो चुए उनमें स्विच पुन नहें बदाम ते काजू पालाने चंगी तरह मिक्स करूंगी ताके मसाल्यान चंगी तरह काजू है ते बदामा दे उपर कूठ हो जोई मसाल्यान चंगी तरह काजू ते बदामा दे उपर चिप गए बहुती मज़ेदर चिट पटा मसालेदर नमकीन बन के रेडी हो चुके सर्दियान दाही खास नमकीन सबनों बहुत पसंद आएगा इस नमकीन रेडी करने विछ बहुत ज्यादा क्यों भी नहीं लग गया तुसरी बड़ी वीडियो दिखा लिटोड बहुत बहुत तनवाद स्थमार